Hello दोस्तो, Great Smashes में आपका स्वागत है The question is from propositional logic Which of the following propositional formula is tautology तो यहाँ पर question में बूचा हुआ है कि whether it is a tautology तो tautology का जो concept है तो यहाँ पर basically तीन टाइप के questions आती है यहाँ तो tautology, contradiction and contingency तो हम tautology कब बोलते हैं जब हमारा final answer जो है वो true आता है मतलब अगर final में हमारा answer क्या है आएगा 1 तो उसको हम बोलते हैं totology contradiction का मतलब है अगर final में answer आपका आज़ा है false मतलब 0 अगर answer आज़ा है solve करने के बाद इसको तो आपका answer अगर 0 आज़ा है तो इसको बोलते है contradiction और contingency contingency का मतलब है कि अगर आपका final answer कुछ भी value आ रही है मतलब let's say P अकेला आ गया या P प्लस Q आ गया P अकेला Q आ गया कुछ भी other than 1 and 0 तो उसको हम बोलते है contingency तो इस type का question जो है वो frequently asked है competitive exams में अगर हम बात करें तो यहाँ पर मेरे पस question में वही पूछा हुआ है कि 4 options है इन में से कौन सा totalology है तो आपको simply इसको solve करने है let's say कि अगर हम option A को उठाएं तो option A को solve करेंगे तो कैसे solve करना है negation of P जिसको आप क्या लिसकते हो P bar V, V मतलब plus P bar plus R इसको simple format में हम लिख देते हैं P bar plus R this is what implication तो implication का मतलब क्या होता है कि let's say P implies Q इसको हम जल्ली solve करते है P bar plus Q ये आपको याद रखने है simply P implies Q का मतलब होता है P bar plus Q तो बस आपको यहाँ पे let's say कि एक step बाद हम कर लेंगे इसको solve पहले इसको भी हम normal लिखते है P plus R bar simple हमने इसको भी लिख लिया अब हम implication जब इसको हटाएंगे तो क्या आएगा this is P ये पूरा मतलब एक तरह से आपका P हो गया ये पूरा आपका क्या हो गया Q हो गया तो यानि आपका क्या बनेगा P bar plus Q तो यानि इस पूरे का bar P bar plus R का पूरा bar plus P plus R bar ये आपका यहां पर solve कर लो P double bar P bar bar क्या हो जाएगा अकेला P plus का negation क्या होता है मतलब अगर आपके पास और है तो और का negation होता है end end का negation क्या होता है और तो यहां पर plus का मतलब यानि आपका और होता है तो और का negation करोगे तो R bar plus 1 plus R bar, तो यानि यह आपका आगया P plus R bar, यहां से हमने P को common ले लिया, तो R bar plus P हो गया, और this is all, तो यह आपका P plus R bar, आप किसी और तरीके से भी अगर लेते हो, लेट से इसको और इसको और इसको common लेते हो, तब भी आपका answer जो है, वो कुछ ना कुछ value बचेगी, मतलब ना तो true पूरा आएगा और ना false पूरा आएगा, तो यानि यह tautology नहीं है, इस तरीके से आपको जो option B को solve करना है, C को solve करना है, और इस question का जो right answer है, वो क्या बनेगा D, वो भी हम check कर लेते हैं, P, this is what, यह implication नहीं है, यह है हमारे पास double arrow, double arrow का मतलब क्या होता है, कि let's say P, Q, तो इसका मतलब है, P, Q, प्लस P, बार Q, एक तरह से अगर हम digital के point यह से बात करें, तो digital में इसको बोलते हैं, X, nor operation, तो X, nor operation की तरह काम करता है, P, Q, प्लस P, प्लस P, बार Q, और यह क्या है, प्लस, मतलब V क्या है आपका यहां पर, यह क्या है, बेसिकली प्लस operation ही है, तो इसको इसको यहां पर प्लस लिख लिए, और next आपका आगया, P, Q, अगेन हमारे पास P, Q, बार इसको simple normal लिख लो, आपको एक बार as it is लिखना है, और एक बार उसका दोनों की तरफ क्या लिखना है, आपको negation, तो दोनों की तरफ negation लिखना है, तो क्या बनेगा, P, Q बार और यह बन जाएगा, P, बार Q, यह आपका जो है यहां पर, simplification करने के बाद आएगा, अब इसको जब आप solve करोगे further, तो यहां पर आप इन दोनों में से, इन दोनों को combine कर लो, इन दोनों में से common ले लो और इन दोनों में से, तो इन दोनों में से common लोगे, तो यह P, Q प्लस Q बार आगया, प्लस, P बार common लोगे यहां से इन दोनों में से, तो P bar Q bar plus Q यह आपका इस तरीके से solve होगा, तो Q bar plus Q क्यों होता है, 1 होता है तो यानि आपका answer P आगया, plus Q bar plus Q क्यों होता है, 1 तो यानि P bar का as it is, तो P plus P bar क्यों होता है, 1 तो देखो final answer क्या रहे है आपका, 1 तो इसको हम बोलते हैं basically total हो जी इस तहीके से आपको questions को solve करने है बस जब common ले रहे हैं तो ध्यान रखना कि किन दो values को common ले रहे हो ताकि आपका answer जो है वो जल्दी से जल्दी reduce होने की आपको यहाँ पे कोशिश करनी है जितना reduction करते रहोगे उतना आपका answer जल्दी आता रहेगा और जो properties है यह formulas है यह आपक लखने पड़ेंगे क्योंकि इनको आप direct यहाँ पे apply करोगे थैंकी